साक्षी लिविटेट की निगमित इशूट शेयर कापिटल किता है 65,020 रुपए वाले शेयर से ये तको ये वाला फिर क्या है 10 रुपए वाले 4.5.5 लग समता अंच ये वाला, ये दोनो अधिमान अंच 1 अपरेल 2015 को शोधन के लिए दे है ठीक है, तो फॉर रेडंप्शन ये क्या है, रेडी है अब देखो कैसे बालेंच शीट में ये ये लाइबिरिटी साइट दिया है ऐसे ही एसेट दिया है अब देखो अधिमान अंचो के शोधन ये निश्चे किया गया की अब देखो पैसे चाहिए शोधन करने के लिए तो इन्वेस्टमेंट्स इन्वेस्टमेंट्स कितने का है देखो कितने का है इन्वेस्टमेंट्स तीन लाख बचाए मैं की भी ह possiamo ओक दो तो तु अ उवजिद तते चलो तो मैं रफ़ तो दूँगे है ना यह क्या हो गया राइट-алफ के मतलब लोस ऑन सेल व एन व शमलब यह आया समझ में इंवेस्पेंट का क्या होगा किसी ने पूछा था शायर अभी है ना नेक्स देखो लाभानी विवरण में तीन लाग का शेश छोड़कर शेश लाबों तक शोधन के लिए कमपनी कोश में से वित्यव विवस्था की जाए तो लाभानी में हमको तीन लाग बचा के रखना है तो उस में देखो अब कैसे करना है तो लाभानी में किता है मां पिए देखो यह नौछेश लीज में विवरण में इनौ लाग एँझे लाग दिच्व लाग हना है अरब prob औरम और सब्सक्री्डव यह वर इसमें से तीन लाग बचाया जाया तो तीन लाग तो श्मेसे बचालो पहले किस चीश के लिए है बचाने बोला है वेगो कुसिन में क्या लेकर तीन लाग का शेह स्भाग टक शोधन के लिए this company कोश्च में से वित्तिय व्यवस्था की जाए तो हमको 3 Lakh site करके रखना है तो बचा कितने पास अपने पास 6 020,000 बचा है अपने पास आ रहे समझे हैं अब इस 6 020,000 में से यह थो यह कि इन्वेस्टिमेंट का हमने तीन लाग में बेचा तो पचास अजर का जो लॉट वो इसमें से निकाला तो कितना बचाँ छे लाग में से अब पचास अजर गया तो इन्वेस्टिमेंट लॉट बताओ जल्दे अलदी कैलकुलेशन करो बैठे नहीं रहना है भूंगे जैसे जल्दी से नोट किया तो मैं इसको करूँ जल्दी से पचास अजर का इन्वेस्टमेंट दिया है उसको तीन लाग में क्या कर दिया से तो जो पचास अजर उसमें से देखो शेश के लिए पर्याप्त मात्रा में दस रुपए वाले समता अंच धाई रुपए प्रती अंच के प्रीमियम पर निर्गमित किये जाएं तो कितना इमाउंट और बच रहा है अपने पास तो ये रफ करूं मैं ये वाला वर्किंग और मैं रफ कर लिए को ये वाला चिक्क है अब देखो रिदेंशन कितने का करना है शेयर देखो कौन सा टॉपिक चल रहा है प्रिफेरेंश चेयर चल रहा है तो प्रिफरेंश शेयर ही होगे क्या रिडम्शन होगे तो कितने प्रिफरेंश शेयरे अपने पास देखू तेरा लाग की को को si einera ह q program Kip चिसमें से टोटल कैश कितना है अपने पास देखो देखो तेरा लाग का है शाथ लाग तीस हजार जिसमें से पांच लाग सतरा जार प्रॉफिट से या तो बैलेंस किता बचा है साथ लाग तीस हजार अब कोश्चन में आप लोग थर्ड लाइन देखो शेश के लिए परियाप्त मातरा में दस रुपए वाले समता अंच धाइर पर प्रती अंच के प्रीमियम पर निर्गमित किये जाए ठीक तो अब देखो कितने इशु करेंगी शेयर देखो 10 रुपे वाले शेयर इशु करने ठीक है और 2.50 किस पर प्रीमियम पर आ रहा है समझ में इस तो बताओ कितने शेयर इशु करेंगा यह वाला एक वर्किंग नोट में करवाई भी आप लोगों को पड़सों एक कुशन तरवाई थी जिसमें मैं आपको शेयर काल्कुलेट करके बताई थी बताओ कितने शेयर इशु होंगे इसहसाब से और वर्ड यूज़ क्या है परियाप्त मात्रा में बताओ में को बताओ बताओ नहीं बताओ किसी को बताओ किसी से अरे यार देखो यार 7,30,000 चाहिए कित्ते रुपे का शेर है दस रुपे का डिवाइट कर दो दस से तो 73,000 शेर तो वे न भीटा at the 10 रुपेश आएस्ट में के सिवाप आएस्ट में किस्वाप पर सिक्यार्टी प्रीमियम कितना हो जाएगा 73,000 शेरें थाई रुपरे के साब से करो 73,000 एंटू थाई 2.5 1,2,500 यह देखो यह लेजर फोल भी हमेशा बनाना एक्जाम में है डेबिट अमाउंट ही हो गया यहां है जाएगा क्रेडिट अमाउंट देखो पहली एंट्री करेंगे 2015 में अपरेल एक को देखो बैंक अकाउंट डेबिट ठीक है फिर loss on sale of investment देखो यह investment जो भी था कित्ते में बेचा तीन लाग रुपे में बेचा और पचास जार का loss हो गया ठीक है टू investment account इस entry में डाउट है किसी को तो पूछो जल्दी से नो मैं ठीक है entry clear है सबको नेक्स देखो फिर statement वाले में से जो profit and loss था विवरेंड उसमें से मैंने पचास जार ले लिया था इसका माइनस करवाया था ने profit में से तो इसलिए statement of profit and loss में इसको वो कर दिया write off कर दिया अपने loss को देखो यहां पर loss अपन डेविट में शो कर रहे है यहां मैंने इसको credit में शो करके खतम कर दिया entry यह देखो write off कर दिया मैंने इसमें से next देखो third entry है ना अब क्या करेंगे अपन share issue करेंगे कितने के bank account debit to equity share capital account to security premium reserve account देखें तो देखो यह कितने का आगया साथ लाग तीस हजार का यह करवाई थी मैं एक लाग 82,500 तो टोटल करोगे तो कितना आएगा नौ लाग 12,500 यह यहां देखो गया फिर क्या करेंगे अपन यह वाला देखो फिर से बता रही हूं नौ लाग 20,000 था जिसमें से तीन लाग कंपनी ने साइट करके रखने के लिए बोला छे लाग बचा जिसमें से ने कितना बचा जिसमें से 50,000 मैंने किसको दे दिया इन्वेस्टमेंट को यह दे दिया 50,000 तो बचा कितना पांच लाग 70,000 तो यह पांच लाग 70 किसमें यूज किया मैंने रिडंशन में तो वही और जो बचा हुआ अमाउंट है उसका शेयर इशू किया कितने के शेयर्स थे अपने पास प्रिफरेंट शेयर्स कोशन में अगर देखोगे तो अपने पास 13,000,000 के प्रिफरेंट शेयर्स थे तो 13,000,000 में से यह 5,70,000 और बाकी जो बचा है कितना 7,30,000 उसके लिए हमने क्या इशू किया एक्विटी शेयर्स थे तो यह जो 5,70,000 किस में से जा रहा है है प्रॉफिट वाले में से तो उसके लिए एंट्री होती है देखो स्टेट्मेंट ओफ प्रॉफिट और लॉस डेबिट टू कैपिटल रिडम्शन रिजर्व एकाउंट कितने का 5,70,000 यह हो गया अब क्या करेंगे अपन यह उपर वाली है यहां में बना रही हो है अब मैं साइड में देखो यह 1st एंट्री, 2nd, 3rd, 4th अब 5th एंट्री देखो अब शेयर ओल्डर एकाउंट में ट्रांसफर करेंगे 10% रिडमेबल प्रिफरेंस शेयर कैपिटल एकाउंट डेबिट टू 10% रिडमेबल प्रिफरेंस शेयर ओल्डर एकाउंट ठीक है कितने से जाएगा 13,00,000 से 10% रिडमेबल प्रिफरेंस शेयर होल्डर एकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट तेरा लाग अरे पूछनी था कुछन में कितना इजी था हर बार यह कुछन तो करवा रही हूँ आया समझ में कुछन कैसे सॉल हुआ देखाओ बैलेंस शीट आफ्टर डिडमिशन लिखना पर्टिकुलर लिखना और यहाँ एमाउंट की जगह आप लोग यह डाल सकते हैं ऐसे रूपीज वाला है ना यह वाला ऐसे नेक्स दिखाओ फर्स्ट होता है अपना इसमें इक्विटी एंड लायबिलिटी देखो लायबिलिटी के साथ आप एक्विटी लिखा जाता है ठीक है तो और सीक्विन्स याद करेंगे सबसे पहले क्या लिखेंगे अपन शेयर ओल्डर फण अब शेयर ओल्डर में प्रिफरेंशेर तो चले गई पुरानी बैलेंशीट देखो मैंने कोश्चन में दिया आप लोगों के साथ तो उसमें ने साड़े चार लाग एक्विटी शेयर थे तो अभी हमने जो फ्रेश इशू किये कितने किये 73,000 तो चार लाग और 73,000 ये हो जया हो गया अपना पांच लाग 33,000 एक्विटी शेयर कितने रुपय वाले दस रुपय वाले तो यहां पर आएगा 52,30 ऐसे ठाउज है ये हो गया फिर इसके बाद बी बनाना ये ए हो गया है ना एक सेकंड ये फर्स्टी ये शेयरोलडर फंड ठीक है इसके अंदर लिखना था A share capital ठीक है ये हो गया अब B reserve and surplus यह देखो यह शेयर कैपिटल के अंदर आया है रिजर्व इन सप्रेस्ट फिर देखो सिक्यॉरिटी प्रीमियम रिजर्व वो जो डाइर पे वाला प्रीमियम का अमाउंट आया था ना वन लाइक एटीटू फाइफंड़ वो आएगा इसमें फिर क्या आएगा इसमें कैपि पुन्जी शोदन संचेक हाते में डाला था ना यह वो आजाएगा फिर स्टेट्मेंट ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस वो जो तीन लाग साइट करके रखने बोली थी कंपनी वो आएगा इसमें फिर सेकेंड देखो सीक्वेंस आप कोशन में भी देख सकते हो इसी सीक्वे बैलेंशिट बनी है कुशन में फिर करेंट लाइबिलिटी इस दी हुई है कुशन में हमने इसको कुछ पे नहीं किया कुछ भी नहीं है ना ट्रेट पेबल्स कितने के थे अपने 11,50,000 इसका टोटल करेंगे ठीक है इसके नीचे एसेट बनेगी देखो इसको यह ऐसे रोमन में फर्स्ट दिया था तो इसको सेकेंड देंगे ठीक है अब इसमें पहला है नौन करेंट एसेट देखो कुछिशन में नौन करेंट एसेट में प्लांट एंड मशीनरी और फरनीचर दिया है 25 लाग और फरनीचर 9 लाग 20,000 तो एसेट इस उतारना यह होगा आपका 9 लाग 20,000 ठीक है इसके आगे का यहाँ पर बनाती हूँ यह होगा फिर सेकेंड करेंट एसेट्स फिर इसमें पहला क्या था इंवेंट्री इंवेंट्री अपने पास कुछिशन में कितनी थी 15 लाग तो 15 लाग लिखेंगे फिर अपने पास क्या था ट्रेड रिसीवेबल्स थे बीस लाग के थे, 21 में से एक माइनस किया था, इसे हम बीस लिख रहे हैं, फिर क्या था आपने पास? Cash and cash equivalence, यह कितना था आपने पास? 6 लाग था, चलो मैं को इसकी amount calculate करके बताओ, पुराने वाले में 6 लाग है, ठीक है, तो अभी कितना बचा, बताओ, देखो, starting में total cash कितना था, यह 6 लाग था, ठीक, प्लस, यह जो surplus वाला है, यह, 3 लाग, यह भी company में side कर दिया था, प्लस, यह 6 लाग और 3 लाग में कोई doubt, फिर 9 लाग 12,500, यह कौन सा वाल है, जो share से issue किया था, कितना issue किया था, share से, 7 लाग 30,000 और premium का, 182,500 यह, ऐसे bracket बना के लिखना है, share issue था, तो total cash इतना आया था company के पास, अठारा लाग 12,500, current में, जिसमें से minus करेगी company कितना, बताओ कितना करेगी, तेरा लाग रुपें, जो preference shares को दिया, तो कितना बचा company के पास, पांच लाग 12,500, यही आएगा, पांच लाग 12,500, चलो total करो, देखो, सेम आएगा मेरे ख्यान से, कुषिन केसा था, अच्छा था था, तफ सा थोड़ा सा, यहस माम, इसका ना सेम एक बाट कुषिन होगा, सेम ऐसे ही, बतारी हूं कौन सा बला, देखो, एक्जाम्पल 8 और एक्जाम्पल 9, सारी, बाट कुषिन 8 और बाट कुषिन 9, सेम ऐसे ही बनेगा, अप लोग इसको ट्राय करके देखना, आ रहे हैं समझ में? यहस माम, 74, 32, 500, कहीं पर किसी एंट्री में डाउट है तो पूछ लो पहले, जल्दी से, यह कॉंसा हुशन था, इलॉस्ट्रेशन 16 था हिए, इन्हा? कोई डाउट है तो पूछो, माम जो लोस ऑन सेल अफ इन्वेश्मेंट के हो, उसको प्रॉफिट एंड लोसे एज़श काही किये में, करेंगे ने बटा, क्योंकि हम जो इन्वेश्मेंट हम बेच रहे हैं, वो क्यों बेच रहे हैं, प्रिफरेंचेर्स को पैसे देने के लिए? है न? यह सो, पुछिन में दिया न, इन्वेश्मेंट को हम क्यों बेच रहे हैं, profit and loss में से पताया था एकदम starting में इसलिए उस में से लिया आया समझ में और कुछ पूछना है तो पूछो जल्दी से ठीक हो गया चलो अपने एंड करते हैं कल पूछना आप लोग बनाना वेटा देखो वैसे time waste मत करो ठीक है